जय श्री राम। अपने आप को कमज़ोर और दुखी मानने वाले स्त्री पुरुष इस वीडियो को ज़रूर सुनें। इस संसार में कमज़ोर और दुखी कोई है नहीं, ये हमारे मन ने मान रखा है। उस परमपिता परमात्मा ने हमें वह शक्ति दी है जो परमपिता परमात्मा के पास स्वयं है, जो एक इशारे में नाम मात्र से पूरे ब्रह्मांडों की रचना करता है, सृष्टि की रचना करता है और संहार करता है। उसके अंदर जो शक्ति है वह हर इंसान के अंदर शक्ति है, लेकिन हम अपने कर्मों के द्वारा कमज़ोर समझते हैं और दुखी अपने आप को मानते हैं। इसके लिए जो मनुष्य अपने कर्म को भूल गया है, जो कर्म उसे करना चाहिए, संसार में वह किस लिए आया है? संसार में केवल और केवल प्रारब्ध को भोगने आया है और अपने आगे आने वाले भविष्य के लिए, अगले जन्म के लिए अपना प्रारब्ध बनाने के लिए आया है। लेकिन मनुष्य करता क्या है? प्रारब्ध केवल भोगता है, आगे के लिए कोई प्रारब्ध बनाता नहीं। अगर जो इंसान इस दुनिया में आया है, अगर अपनी शक्ति को पहचान ले, उस अपनी शक्ति को जागृत कर ले, तो कोई व्यक्ति कमज़ोर नहीं है। हर इंसान को जो कमज़ोर समझता है, अपने आप को दुखी समझता है, उसको जो ताकतवर है और जो सुखी है, जो नज़र आता है, है नहीं लेकिन जो नज़र आता है, वह अगर उस अपने वादे को याद रखे कि भगवान ने मुझे यह मनुष्य शरीर दिया है, जो कि संसार के जितने भी शरीर हैं सब में सर्वश्रेष्ठ है, और मुझे सर्वश्रेष्ठ शरीर से इस संसार में सब कुछ करना है, सारे भोग भोगने हैं, लेकिन कर्म करते करते जो मनुष्य उस परमपिता परमात्मा को, उस सर्वशक्तिमान को याद करता रहता है, तो वह न कमज़ोर रहता है, न दुखी रहता है। कमज़ोर और दुखी वही होते हैं, वही रहते हैं जो सारे कार्य करते हैं केवल, लेकिन भगवान को याद नहीं करते। और जो सारे कार्य करते करते भगवान को याद करते रहते हैं, ना उन्हें कोई कमजोरी आती है, ना उन्हें कोई दुख सताता है, ना कोई व्याधि आती है। अगर कमजोरी आती है या दुख आता है या हानि होती है, वह केवल केवल उस परम सत्ता को भूल जाने के कारण होता है। तो हमारा यह निवेदन है, अगर आप दुखी हैं, आप कमज़ोर हैं, आपको कोई भी परेशानी है, आप उसको सहजता से स्वीकार करें, परमात्मा का प्रसाद समझ के, और परमात्मा को हर समय याद रखें कि परमात्मा तूने मनुष्य शरीर दिया और इस संसार में सारे जीवात्माओं से सर्वश्रेष्ठ शरीर दिया, उसका धन्यवाद करें और उसको हर समय याद रखने का प्रयास करें तो आपको कोई कमजोरी नहीं आएगी, कोई दुख तकलीफ नहीं होगी, आपको कोई हानि नहीं होगी। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।